हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है हमारे चैनल में। सो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोगों को पता है कि रिजल्ट आने वाला था ग्रुप डी 2019 का, और दोस्तों रिजल्ट आ चुका है। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका ऑफिशियल सूचना है। और दोस्तों इस तरह की सूचनाएं आपको रेलवे की हर एक आरआरबी में देखने को मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो फ्रेंड्स यहाँ आप देख सकते हैं रिजल्ट के अंतर्गत कुछ नए नई चीज़ों को बदलाव किया गया है। क्या क्या नए नए चीज़ों को बदलाव किया गया है इस पर हम डिस्कस कर लेते हैं। और साथ ही साथ हम कट ऑफ पे भी जाएंगे और ये भी जानेंगे दोस्तों कि दिव्यांगजनों का रिजल्ट इसमें है या नहीं है। ठीक है, तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करने से छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों वीडियो स्टार्ट करते हैं। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख रहे हैं ये आपका ऑफिशियल सूचना आपके स्क्रीन पर। तो चलिए देख लेते हैं यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पर result of candidate shortlisted for physical efficiency test PET। So friends, यहाँ बताया जा रहा है कि ये आपका पीईटी एग्जामिनेशन के अंतर्गत ये रिजल्ट है। और देखिए नीचे यहाँ पर the list of candidate shortlisted for physical efficiency test based on the performance in the computer based test conducted during the period 17/8/2022 to 11/10/2022 is published on the official website of respective RRBs. So friend, जैसा कि मैंने आपको बोला कि ये आपका रिजल्ट है, ये पीईटी के अंतर्गत है, यानी जिसका जितना सीबीटी में सिलेक्शन हुआ और अब वो पीईटी एग्जामिनेशन के लिए जाएंगे तो उसके अंतर्गत ये रिजल्ट है और आपके एग्जामिनेशन इन डेट्स के बीच में हुए थे। वो आगे बढ़ते हैं, देखें यहाँ पर candidate equal to 3 times the community wise total vacancies excluding PWBDs and CCAA candidate shortlisted in that community for RRC have been shortlisted for PET. So friends, यहाँ बताया जा रहा है कि जो नंबर ऑफ वैकेंसी जितनी थी उसके रिस्पेक्ट में 3 गुना यहाँ पर लोगों का सिलेक्शन हुआ है। और ये जो लिस्ट है यहाँ पर PWBDs और CCAA candidate के रोल नंबर मौजूद नहीं है, क्योंकि उन लोग का एग्जेम्प्टेड है, वो लोग एग्जेम्प्टेड है पीईटी एग्जामिनेशन के लिए। सो फ्रेंड्स, उनका रिजल्ट बाद में आएगा। Person with benchmark disability PWBD candidate are exempted from PET and hence their roll number are not included in the list. So friends, मैंने बताया जैसे कि यहाँ पर यहाँ लिस्ट में पीईटी के सिर्फ और सिर्फ पीईटी जो एग्जामिनेशन देने वाले हैं उन्हीं का यहाँ पर लिस्ट में रोल नंबर मौजूद है। पीडब्ल्यूबीडी का दिव्यांगजनों का इस लिस्ट में रोल नंबर मौजूद नहीं है। Accordingly, the cut-off percentile score normalized marks of the PWBD candidate shall be published along with the result of document verification by Railway Recruitment Cell of respective zonal railway. So friends, यहाँ बताया जा रहा है कि जैसे पीईटी एग्जामिनेशन सारा कंप्लीट हो जाएगा, उसके बाद रिजल्ट आएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। यानी जितने लोग पीईटी में सिलेक्शन सिलेक्टेड हो जाएंगे उनका डीवी का लिस्ट आएगा, उसी लिस्ट में इनको जोड़ दिया जाएगा। किसको? तो दिव्यांगजनों को और सीसीए कैंडिडेट्स को, ठीक है। तो थोड़ा सा दोस्तों आपको इंतज़ार करना पड़ेगा इस लिस्ट में आपका नाम या आपका रोल नंबर आने के लिए। हम नीचे देखिए यहाँ पर course completed act apprentice CCAA at this stage PET exemption weightage for the marks to CCA candidate are purely based on their declaration about their Railway Act apprentice status of possessing National Apprentice Certificate NAC granted by National Council of Vocational Training in the application in term of Para 12 of CEN RRC 1 oblique 2019 and the NCVT marks uploaded by the candidate through the link provided by RRB's notice dated 22/7/2022, 31/7/2022 and 8/9/2022. However, they will be eligible for further stage only after successful DV document verification to be conducted by Railway Recruitment Cell RRCs. So friends, यहाँ बताया जा रहा है कि जैसे कि आप जो CCA candidate है, अप्रेंटिस कैंडिडेट है, वो लोग भी पीईटी से एग्जेम्प्टेड है। हालांकि आपका जो वेटेज है, आपका जो मार्क्स आपने सीसीए में आपका जो अप्रेंटिस ये सर्टिफिकेट में है उसको वेटेज किया जाएगा और उसके बाद आपका रिजल्ट आएगा, ठीक है। तो जैसे कि रेलवे ने ऑलरेडी नोटिफिकेशन भेजा था, तो जैसे आपका मार्क्स आया था, जितना मार्क्स आया था और आपने आईटीआई का जो मार्क्स अपना डिक्लेयर किया था, तो सारा कुछ को वेटेज करके आपका रिजल्ट घोषित किया जाएगा। All candidate can also view their percentile score, normalized marks and shortlisting status for PET by login through the link provided on the official website of RRB, duly entering the their registration number and, and date of birth in DDMMY YYY format, and link will be made available on or before 27/12/2022 and will be available up to 1/1/2023. So friends, आप लोग का रिजल्ट है, आप लोग देख सकते हैं ऑफिशियल वेबसाइट में जाकर, और इस फॉर्मेट में आपको अपना पासवर्ड डालना पड़ेगा और रिजल्ट आप देख सकते हो। तो दोस्तों याद रखिएगा, 27 से लेकर 1 जनवरी के बीच में ही आपको रिजल्ट देखना होगा। लिंक रेलवे उपलब्ध करा देगा ऑफिशियल वेबसाइट्स पर।
अब नीचे आते हैं, देखिए यहाँ पर the conduct of PET, document verification, medical examination and publication of panel for level 1 post shall be carried out by railway recruitment cell of the respective zonal railways. Accordingly, all future communication on these forthcoming activities for the shortlisted candidate shall be sent by respective chairman of RRC as detailed below. So friends, यह बता रहे हैं कि जो भी आपके जो एक्टिविटीज़ होते हैं या फिर जो भी स्टेज आपका है वो आरआरसी के द्वारा कैरी किया जाएगा। जैसे आपका डीवी हुआ, मेडिकल एग्जामिनेशन हुआ, तो आपके रिस्पेक्टिव आरआरसी से ये किया जाएगा और आपको जोनल रेलवे की तरफ से आपको सूचनाएं दी जाएंगी समय समय पर। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। सो फ्रेंड, ये रहा रेलवे के ऑफिशियल वेबसाइट्स। यहाँ देखिए तो ये रेलवे की जितने वेबसाइट्स हैं तो सारे वेबसाइट्स के यहाँ पर लिंक दिए गए हैं, तो इन्हीं वेबसाइट पे ही आपको क्लिक करके रिजल्ट देखना है। अब आगे बढ़ते हैं सूचना में, तो देखिए यहाँ पर नीचे भी कुछ सूचनाएं दी गई, इसको भी हम देख लेते हैं। तो accordingly the PET schedule for provisionally shortlisted candidate shall be published on the official website of RRC by the chairman of RRCs. Further, SMS email will also be sent to the registered mobile number and email ID of the shortlisted candidate to download their e-call letter for PET. So friends, आपके जिस जोन में आपका जिस आरआरबी में सिलेक्शन हुआ है तो उस आरआरसी के द्वारा आपको ईमेल भी भेजा जाएगा, साथ ही साथ एसएमएस भी आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर भेजा जाएगा कि आप पीईटी एग्जामिनेशन अटेंड कर लो। The candidature of all the shortlisted candidate for PET is purely provisional. तो फ्रेंड्स, ये आपका रिजल्ट अस्थायी है, प्रोविजनल अभी तक, and is liable to be cancelled, किसी भी स्टेज में कैंसिल हो सकता है, at any stage of recruitment और thereafter. In case of any inconsistency, deficiency in the data furnished by them in their online application or any malpractice on the stage of candidate coming to the notice of RRB, RRC at any stage of recruitment process. So friend, अगर किसी भी स्टेज में देखा गया कि आपके जो ऑनलाइन में डेटा आपने फिलअप किया था फॉर्म भरते समय, अगर कुछ कमियां पाई गई या फिर रेलवे के संज्ञान में आया कि आपने मॉल प्रैक्टिस के माध्यम से आपने रेलवे के द्वारा एग्ज़ाम पास किया है, तो आपकी जो उम्मीदवारिता है इसको निरस्त किया जा सकता है किसी भी स्टेज में। Debar candidates, candidate caught during exam using any kind of unfair means, indulging in impersonation, malpractice activities or found involved in impersonation malpractice activities detected after verification of data have been excluded from shortlisted of any kind. It may be noted that merely calling a candidate for PET does not entitle him her in any way to the appointment in the railway. तो मॉल प्रैक्टिस में अगर कोई भी कैंडिडेट है या फिर किस वो पहले से डिबार्ड कैंडिडेट है तो उनको भी यहाँ पर जगह नहीं मिलेगा। अब लास्ट पैराग्राफ में आते हैं, देखिए यहाँ पर while every care has been taking in prepare the list of candidate shortlisted for PET, RRB reserve the right to rectify any inadvertent error or typological printing mistake. RRB regret inability in to intern any correspondence from candidate who have not been shortlisted. So friends, यहाँ बताया जाएगा पूरी सावधानी बरती गई है, इसके बाद भी मिस्टेक होने की संभावना है और आरआरबी इस चीज़ को इंटरटेन नहीं करेगा कि आपका सिलेक्शन क्यों नहीं हुआ है, इस लिस्ट में आपका नाम क्यों नहीं है किसी भी पार्टिकुलर कैंडिडेट से। The shortlisted candidate are advised to regularly visit the official website of RRC for update. जो भी सिलेक्टेड कैंडिडेट है वो ऑफिशियल वेबसाइट को लगातार विजिट करते रहे, ठीक है। अब सूचना में आगे बढ़ते हैं। देखिए यहाँ पर कुछ जरूरी जरूरी इंपॉर्टेंट बातें लिखी गई है, इनको मैं नहीं यहाँ पर इंक्लूड करूँगा क्योंकि वीडियो बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो आप इसको गौर से पढ़ सकते हैं आराम से इसको डाउनलोड करके। और फिलहाल दोस्तों यहाँ पर देखिए ये पूरी लिस्ट है कितने लोगों का इसमें सिलेक्शन हुआ है। तो ये आरआरबी का है, रांची का है, तो रांची का है तो अगर आपका रांची में है तो फिर आप इस लिस्ट में जा सकते हो, अन्यथा आपको अपने आरआरबी में जाना होगा और वहाँ पे जो सूचना है उसको डाउनलोड करना होगा और आपको देखना होगा कि इसमें आपका रोल नंबर मौजूद है या नहीं है, ठीक है। और सबसे लास्ट में कट ऑफ देख लेते हैं। तो कट ऑफ देखिए यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख लेते हैं। तो सबसे पहले हम देख लेते हैं अनरिजर्व का। तो अनरिजर्व का देखिए 96 है और उसके बाद नॉर्मलाइज जो कट ऑफ है वो आपका 70.64849 है। और उसके बाद एक्स सर्विसमैन का देखिए यहाँ पर परसेंटाइल जो स्कोर है वो आपका 74.8125 है और नॉर्मलाइज मार्क्स है आपका 40.264460। उसी तरह से एससी का 87 पॉइंट कुछ है और उसके बाद जो नॉर्मलाइज मार्क्स है वो आपका 54 point something. Percentile marks ex serviceman का एससी कैटेगरी में 64 और नॉर्मलाइजेशन मार्क्स है 31 पॉइंट समथिंग। एसटी का उस तरह से 81 पॉइंट समथिंग है और नॉर्मलाइज मार्क्स 46.95 समथिंग। उस तरह से ओबीसी का देखते हैं तो ओबीसी का 93.76286 और नॉर्मलाइज मार्क्स जो है वो आपका 64 समथिंग है और उसका परसेंटाइल मार्क्स जो आपका ओबीसी कैटेगरी में आता है वो आप 64.54737 है।
और नॉर्मलाइज मार्क्स एक्स सर्विसमैन का ओबीसी कैटेगरी में thirty point triple nine five zero है। ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो ईडब्ल्यूएस में eighty seven point one two eight four six है ओपन कैटेगरी में, और normalise marks fifty three point nine seven four nine one है। और उसके बाद एक्स सर्विसमैन का ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में नाइन्टी टू पॉइंट समथिंग है और एक्स सर्विसमैन का ईडब्ल्यूएस में सिक्सटी टू पॉइंट समथिंग है। सो फ्रेंड्स, आप लोग देख सकते हैं कि ये आपका ऑफिशियल कट ऑफ गया और नॉर्मलाइज मार्क्स भी यहाँ पर लिखा गया, परसेंटेज मार्क्स भी है और नॉर्मलाइजेशन मार्क्स भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया है। तो नए चीज़ों को यहाँ पर इंक्लूड किया गया है, तो आप लिस्ट में जाकर देख सकते हैं कि आपका सिलेक्शन हुआ है अन्यथा नहीं हुआ है। अगर इसमें आपका सिलेक्शन हुआ है तो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, हमें जानकर बहुत खुशी होगी। और पीईटी एग्जामिनेशन के लिए ऑल the best, और निरंतर जो भी अपडेट आएंगे रेलवे की तरफ से आपको हमारे चैनल के माध्यम से इसकी सूचना मिल जाएगी। तो चलिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।